नमस्कार फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है। Friends, restoration of commuted pension earlier in now attaining great dimension. जो पेंशन रिस्टोरेशन कम्यूटेड वैल्यू का होता है वो बैंक्स में 15 इयर्स के लिए होता है। ये रिजनेबल और इलॉजिकल है। आपको बता दूं कि अभी state governments like Kerala, Orissa, MP and Punjab had restored it after 12 years. Now Gujarat has come out with an order of restoration after 13 years. Bharatiya Postal Pensioners Forum has demanded restoration of commuted pension after 10 years. और अभी कुछ दिनों पहले AIBPRC ने भी एक पत्र लिख के आईबीए से डिमांड किया कि बैंकों में ये घट के 13 इयर्स होना चाहिए। और अभी सेंट्रल गवर्नमेंट के जो यूनियंस हैं उन्होंने secretary department of pension and pensioner welfare को पत्र लिख के restoration of commuted portion of pension of central government employees after 12 years of service के लिए डिमांड किया है। पत्र का जो लास्ट पैरा है, in view of the above there is no justification in prolonging this issue. It is once again requested that the government of India may also consider this demand of the staff side and issue order for restoration of commuted portion of pension after 12 years. हम लेकिन बैंकों में अभी हम हमारे यूनियंस प्रोएक्टिवली इस तरह का कोई डिमांड नहीं कर रहे हैं, जबकि आपको पता है कि रिटायर्ड एसोसिएशन की डिमांड पर कोई कॉग्निजेंस आईबीए अथवा डीएफएस नहीं देती है। सो ये बीड़ा भी यूएफबीयू को उठाना पड़ेगा, क्योंकि जो हमारे एम्प्लॉइज रिटायर्ड हो चुके हैं और जो होने वाले हैं उनको भी फायदा होगा। फ्रेंड्स, आपको यहां बता दूं कि अगर हमें कम्यूटेशन ऑफ पेंशन पे कितना नुकसान होता है, आपको यह शायद पता हो कि इनफैक्ट ये एक प्रकार का लोन है जो पेंशनर इसको अपने 15 इयर्स ऑफ सर्विस में रिपे करता है। एक एग्जाम्पल से हम बताएं कि अगर आप रिटायर्ड होने पर आपकी बेसिक पे पेंशन 28,660 बनती है और बेसिक पेंशन से वन थर्ड ऑफ कम्यूटेशन 9,550 होती है। आफ्टर कम्यूटेशन आपका पेंशन 19,110 बनेगी और आप कम्यूटेशन आप लेते हैं तो 9,550 इंटू जो फैक्टर है कम्यूटेशन फैक्टर 9.81 इंटू 12 आपको ग्यारह लाख चौबीस हजार दो सौ छब्बीस रुपये मिलता है। ये मान के चलें कि अगर आपने 11 लाख सराउंड करिए तो ग्यारह लाख पच्चीस हजार आपको एडवांस मिला, जिसमें बेसिक पेंशन अट्ठाईस हज़ार आठ सौ छः सौ साठ थी, D A eighty seven point five मान के चलते हैं तो पच्चीस हज़ार अस्सी टोटल Pension आपको मिलती है fifty three thousand seven hundred forty मिलनी चाहिए थी। लेकिन कम्यूटेंसी कम्यूटेशन की वजह से जो आप लेस कर देंगे nine thousand five hundred fifty rupees और आपको forty four thousand one hundred ninety rupees per month मिलती है। फ्रेंड्स, अब कंप्यूटेशन में का जब ये लागू किया था तब रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था और अब रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम हो गए हैं। अगर हम सपोज कर लीजिए कि आप अगर इसका रिस्टोरेशन पीरियड हम टेन इयर्स कर दें, अगर हम टेन इयर्स नहीं कर दें, फिफ्टीन इयर्स में आपको सत्रह लाख उन्नीस हजार रुपए चुकाने पड़ते हैं अगेंस्ट इसके। यानी कि जो हम Pension लिए थे, जो हम पैसा लिए थे, उस पर आप ये मान के चलें कि आपका बेसिक इसमें जो प्रिंसिपल अमाउंट था वो सात हजार पाँच सौ छः हजार पाँच सौ पचास था और रेस्ट पैसा इंटरेस्ट का पोर्शन था, और इसके हिसाब से आप सत्रह लाख उन्नीस हजार रुपये देते हैं और यानी कि पचहत्तर हजार प्रिंसिपल आप जोड़ लें तो पचहत्तर हजार रुपया पर मंथ, पचहत्तर हजार रुपया हुआ, उस पर ब्याज उनतालीस हजार छः सौ रुपये हुआ हुआ और इस हिसाब से आपको ब्याज देना पड़ रहा है। और अगर कम्यूटेशन वैल्यू अगर दस साल कर दिया जाए तो ये अमाउंट आपको केवल ग्यारह लाख छियालीस हजार रुपये देने होंगे। सो प्रोएक्टिवली यूएफबीओ को चाहिए कि गवर्नमेंट से डिमांड करे और जो बैंकर्स के लिए कम्यूटेड वैल्यू का रिस्टोरेशन समय है वो पंद्रह वर्ष से घटा के एटलीस्ट अगर टेन इयर्स नहीं हो पाता है तो ट्वेल्व इयर्स के लिए डिमांड अवश्य करना चाहिए। Thank you friends, नमस्कार।